जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है दूसरा कुरिन्थियन, उसका पांचवां अध्याय और उसका पंद्रहवां वचन। वचन कहता है, और वो सबके लिए मरा कि वे जो जीवित हैं आगे को अपने लिए ना जिएं, परंतु उसके लिए जिएं जो उनके लिए मरा और फिर जी उठा। धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए। दोस्तों, ये नई सृष्टि क्या है? जब यीशु मसीह ने हमारे लिए प्राण दिए, जब यीशु मसीह ने हमारे लिए बलिदान दिया और हमने उस पर विश्वास किया तो हम नई सृष्टि में आ गए। पुराना मनुष्य तो हमारा जो था वो स्वार्थ से लिपटा हुआ था, लालच से लिपटा हुआ था। हम अपने ही कामों की धुन में, हम अपनी वासनाओं की धुन में, हम अपनी अभिलाषाओं की धुन में पड़े हुए थे। लेकिन परमेश्वर ने हमें यीशु मसीह के द्वारा शुद्ध किया, पवित्र किया और एक नई सृष्टि में हमें बना दिया। और वो नई सृष्टि में जो कुछ भी नया हमारे पास है उसे हमने नहीं अर्जित किया है, वो परमेश्वर का दिया हुआ है, वो परमेश्वर का मुफ्त दान है, वो परमेश्वर की कृपा है, वो परमेश्वर का सामर्थ है। इसलिए Bible कहती है अब हमें जो जीवन जीना है वो परमेश्वर के लिए है। अब हमें उन चीज़ों का जो उपयोग करना है जो परमेश्वर ने हमें दी है वो परमेश्वर के लिए है, उसकी महिमा के लिए, उसकी सेविकाई के लिए, उसके सुसमाचार के लिए है। इसलिए पहला कुरिन्थियन 6:19 कहता है कि क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारी देह पवित्र आत्मा का मंदिर है जो तुम्हें परमेश्वर की ओर से मिला है, लेकिन तुम अपने नहीं हो। दोस्तों, सुना आपने, हम अपने नहीं हैं। हमें अपना शरीर, हमें अपना ये जीवन अपने लिए नहीं गुजारना है, प्रभु के लिए गुजारना है, उसकी महिमा के लिए गुजारना है, उसकी इच्छा के अनुसार गुजारना है, उसकी योजनाओं को समझते हुए हम हमें अपने जीवन को गुजारना है। और यही सच्ची मसीहत है, यही सच्ची सेविकाई है, यही जीवन का जीना है। दोस्तों, मैं जब भी मूसा के बारे में पढ़ता हूं निर्गमन में तो मेरा मन उत्साह से भर जाता है। मूसा ने जो सेविकाई की है वो उदाहरणीय है। मूसा परमेश्वर की वाणी था। परमेश्वर रात को फिरौन के सामने मूसा को रखते थे और मूसा फिरौन की वाणी फिरौन के सामने बोलता था। और जब वो रात को निकलता था, देर रात को निकलता था, तो परमेश्वर बोलते थे कि जा, सुबह फिरौन से पहले तो नील नदी में जा, जा और तू मेरी ये वाणी फिरौन से कहे। अब सोचिए, अब सोचिए दोस्तों, मूसा का परिवार था, मूसा के दो बच्चे थे, उसकी पत्नी थी, लेकिन रात को परमेश्वर की सेवकाई, सुबह उठने से पहले परमेश्वर के वचनों के द्वारा उसकी आज्ञा के अनुसार वहां खड़े रहना कि परमेश्वर की वाणी, परमेश्वर का वचन, परमेश्वर की योजना लोगों के जीवन में सिद्ध हो। इसी तरीके से हमारे इतने जो हमारे पूर्वज थे, जो गुलाम थे, जो गुलामी की जिंदगी जी रहे थे, आज मूसा के द्वारा उन्होंने आजादी पाई।
दोस्तों, आज हमें भी अपने जीवन को आराम नहीं देना है। आज हमें भी अपने जीवन को परमेश्वर के लिए समर्पित करना है। हम कोई भी काम करें, अगर हमें वो जीवन दिया है, इस जीवन को का बहुमूल्य आप समझिए, इसकी कीमत को जानिए जो हमें परमेश्वर ने आत्मा जिंदा की है। हमारा एक तिहाई शरीर पूरी तरीके से धर्मी है और पवित्र आत्मा की छाप लगी हुई है। दोस्तों, मैं आपसे प्रार्थना करता हूं कि अभी भी कहीं आलस अगर हमारे जीवन में आता है, अभी भी कहीं अगर हम अपने बारे में सोचते हैं, हम अपने लिए जी रहे हैं, तो दोस्तों नहीं, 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 हम वो ज्योति हैं, हम वो परमेश्वर की नई सृष्टि हैं जो हमें परमेश्वर के लिए जीना है और परमेश्वर की योजनाओं को पूरा करना है। मुझे एक किस्सा याद आ रहा है, व्हाट्सएप में मैंने उस किस्से को पढ़ा था। अमेरिका के एक गांव में एक पासवान थे और उनका एक बेटा था। उनके बेटे ने और पासवान ने यह अहद किया, यह वाचा बांधी कि सभा खत्म होने के बाद, संडे की सभा खत्म होने के बाद हम ट्रैक्स बांटने के लिए अपने गांव में जाएंगे। एक दिन ऐसा हुआ कि वहां बहुत बहुत बर्फ पड़ी, बहुत ही बर्फ पड़ी। बर्फ से पूरा ये जो वो इलाका था ढक गया। सभा खत्म हुई, जो पिता पासवान था वो घर में बैठा हुआ चाय पी रहा था और बेटा अपने आप को उसने तैयार किया और बाहर निकलने के लिए जैसे ही उसने कोशिश की, पिता ने पूछा, पासवान ने पूछा कि तुम कहाँ जा रहे हो? उसने कहा, पिता आपको पता नहीं है कि हमें ट्रैक्स बांटने हैं, आज संडे है। तो उसने कहा, इतनी बर्फ गिर रही है भाई, तुम कैसे जाओगे? उसने कहा, नहीं पापा मैं जाऊंगा, डैडी मैं जाऊंगा और ट्रैक्स बांटूंगा। उसने कहा ठीक है जाओ। हालेलुया। वो बच्चा ट्रैक्स बांटने के लिए गया। हालेलुया। पूरे घर बंद थे, कहीं नामो निशान नहीं था किसी आदमी का, लेकिन वो घर घर में जाकर खटखटा खटखटा के वो ट्रैक्स दे रहा था और लोगों को बता रहा था कि यीशु मसीह आपसे प्यार करता है। लोगों को बता रहा था कि यीशु मसीह आपके लिए मरा और मर के जिंदा हो गया है। लोगों के लिए बता रहा था कि कोई है जो आपके लिए जीता है, कोई है परमेश्वर जो आपसे प्यार करता है। और इसी तरह बताते बताते वो एक मकान पे गया, एक सुनसान जगह थी, वहां एक मकान था, वीरान था, वो दरवाजा बंद था। उसने खटखटाया, वहां से कोई जवाब नहीं आया, लेकिन वो प्रभु की स्तुति करता रहा, प्रभु की आराधना करता रहा। दो तीन मिनट के बाद, चार मिनट के बाद उसने फिर खटखटाया, वहां से फिर भी कोई आवाज नहीं आई, लेकिन उसे साहस नहीं छोड़ा और वो वहां डटा रहा, क्योंकि उसे वो नियम, वो वचन देना था कि यीशु मसीह आपसे प्यार करता है। हालेलुया। कुछ देर के बाद दरवाजा खुला और एक बुजुर्ग औरत वहां पर आई। उसके चेहरे पर सहमा सहमी थी। हालेलुया। उसके चेहरे पर पूरी तरीके से निराशा थी। उस बच्चे ने कहा कि आंटी, आप नहीं जानते कि यीशु मसीह आपसे बहुत प्यार करता है और वो आपके लिए मरा और आपके लिए जिंदा हो गया। हालेलुया। उसने ये सुसमाचार दिया, उसको ट्रैक्स दिया और वापस आ गया। अगले संडे वो औरत उस सभा के पिछली बेंच पर बैठी हुई थी और जब गवाही का समय आया वो औरत सामने आई और उसने कहा कि मैं एक ऐसी औरत हूँ जिसे सब लोगों ने छोड़ दिया था, मैं एक ऐसी औरत हूँ जिसका कोई नहीं है और मैं लास्ट संडे फांसी लगाने वाली थी। मैंने सब, मैंने सारी तैयारी कर ली थी, पंखे के ऊपर मैंने पूरी तरीके से रस्सी डाल ली थी, मैं लट, मैं, मैं आपको लटकने ही वाली थी कि तभी दरवाजे में दस्तक हुई, दरवाजे में खटखटाहट हुई। मैंने उतरने में मुझे, क्योंकि मैं बूढ़ी हूँ, उतरने में मुझे टाइम लगा, लेकिन जब से वहाँ पहुँची ये बच्चा सामने आया और इसने मुझे बताया कि यीशु मसीह आपसे प्यार करता है। मैंने पहली बार जाना कि कोई है जो मुझसे प्यार करता है, कोई है जो मेरे लिए मरा और मर के जिंदा हो गया, कोई है जो मेरे लिए मरा है। हालेलुया। जैसे ये बात, ये जहन में मेरे बात आई, मैंने मरना कैंसिल किया और मैं प्रभु के लिए अपने जीवन को समर्पित कर चुकी हूँ और यहाँ पर आज आपके सामने हूँ। धन्यवाद दोस्तों। देखिए, एक आपकी कोशिश ने, एक हमारी मेहनत ने, एक नई सृष्टि के जो जीवन हमें परमेश्वर ने दिया है, परमेश्वर ने एक आत्मा को बचाया। उसी तरीके से वो जो मरा है हमारे लिए, हमें भी उसके लिए जीना है जो यीशु मसीह है, जो मरा है हमारे लिए। हालेलुया। तो हमें आइए हम प्रार्थना करते हैं आज की सुबह। आज इस संडे है, आज रविवार है, आज कलीसिया का दिन है, आज विश्राम का दिन है। हम प्रार्थना करते हैं, हम आत्माओं को जीतने के लिए अपने जीवन को पूरी तरीके से समर्पित करेंगे। परमेश्वर की योजनाएं हमारे जीवन में सिद्ध हो, उसकी योजनाएं, परमेश्वर की योजनाएं सिद्ध हो और यीशु जल्द से जल्द बादलों पे आए और हम उसकी इच्छा को पूरी करते हुए उसके साथ जाएं। धन्यवाद पिता परमेश्वर, यीशु मसीह के नाम से आपके चरणों में आते हैं। परमेश्वर सुनने वाले हर भाई बहन को आशीष दे और वो बोझ दे परमेश्वर, ताकि वो बोझ हम अपने नई सृष्टि के साथ लेकर चलें और नई आत्माओं को जीतें। और हम अपने लिए नहीं है, हमारा जीवन तेरे लिए है, हमारी हर चीज तेरे लिए है। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन।